तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग Conjunction के सेकंड पार्ट में आ चुके हैं और इसमें हम देखेंगे कि करेक्ट पेयर कैसे यूज होता है। उसके बाद हम पहचान देखेंगे, वर्ड्स का लिटरल मीनिंग भी देखेंगे, जो भी कंजंक्शंस होते हैं, not only but also, so as, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, उनका लिटरल मीनिंग देखेंगे, कुछ रूल्स भी डिस्कस करेंगे। बट एक चीज अभी बहुत डिटेल नहीं आएगा, डिटेल के लिए नेक्स्ट पार्ट है। यहाँ आपका एक पेज तैयार हो जाएगा रिकॉग्निशन को लेकर के कि अगर मैंने सो एज यूज कर दिया है या फिर T double O and T O को यूज किया है या फिर एज फॉर एज को यूज किया है तो इसका मीनिंग क्या होता है। जब आपकी ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी ना तो अगले वीडियो में मैं आपको एक एक वर्ड पे काम करना सिखा दूंगा कि फॉर को यूज कितने तरीके से करते हैं, क्योंकि फॉर प्रपोजिशन भी होता है, Conjunction में कैसे काम करेगा, फिर मैं आपको एज सिखा दूंगा। इसी तरीके से एक पूरी प्रोसेस चलती रहेगी। तो Conjunction के भी तीन पार्ट आने वाले हैं। इंपॉर्टेंस मैंने कल आपको बताई दी थी, जो भी आज नए उनके लिए दोबारा बता देता हूँ कि भाई Conjunction की इंपॉर्टेंस आपकी अगर देखी जाए तो कई चैप्टर्स को लेकर के हो जाती है। जैसे कि ये चैप्टर तो मैं करा चुका हूँ, ठीक है, basics of English grammar, parts of speech, noun, pronoun, adjective, verb, इतना कुछ हो चुका है, जाके देख लो। इंपॉर्टेंस की बात करूं तो सर जी ये चीजें ध्यान दो, parajumble, cloze test, sentence filler and error spotting. अगर आपके Conjunction वीक हैं आप कभी भी इन सेक्शन में स्कोर नहीं कर पाओगे। आपको Conjunction की अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए अगर आपको यहाँ पे स्कोर करना है। पैराजम्बल फाइव मार्क्स का आता है, कभी कभी सेवन मार्क्स का भी आ जाता है, बैंकिंग में सेवन तक का देखने मिलता है, क्लोज टेस्ट फाइव मार्क्स का आता है, टेन मार्क्स का भी आ जाता है मेंस में अगर बात करी जाए। ssc में ये फिफ्टीन सिक्सटीन तक या ट्वेंटी मार्क्स तक चला जाता है। तो you can't ignore this section. तो जो नए हैं उनके लिए मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसके अलावा आप घर बैठे तैयारी कर सकते हो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की। हमारा चैनल है study for civil services, go and join this channel. So इस चैनल में आपको फ्री स्टडी मटेरियल मिलेगा, आपको नोटिफिकेशंस मिलेंगे सारे एग्जाम्स के। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी गाइडेंस मिलेगी, डेली बेसिस पर जाता है। हमारा फेसबुक पेज, फेसबुक ग्रुप दोनों आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, सारी अपडेट्स आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा हमारे पेड कोर्सेज भी चल रहे हैं। Fees is very nominal and quality is our promise. आप हमारा रिजल्ट देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं पेज में जाकर के, और उसके बाद आप जरूर ग्रुप ज्वाइन करिए। तो यहाँ आप घर बैठे प्रीलिम्स प्लस मेंस की प्रिपरेशन करेंगे। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिए। आपके जैसे बहुत सारे लोग ज्वाइन कर चुके हैं जो कि प्रिपरेशन करते जा रहे हैं, सही गाइडेंस, क्योंकि यार देखो कंटेंट तो बहुत है, ये तो पता हो पढ़ना क्या है, बेसिक पे काम करना है। अब मैं सिंपल सी बात बताता हूँ कि अगर मैं Conjunction, अभी Conjunction चल रहा है, मैंने अभी तक जो जितनी भी ग्रामर पढ़ाई है कुछ पच्चीस घंटे की पढ़ाई है, ठीक है। अब पच्चीस घंटे की ग्रामर में तुम इतना कुछ सीख चुके हो जो शायद तुम पचास सौ घंटे भी देकर ना सीख पाओ। तो हमें समझना जरूरी होता है कैसे कैसे चीजें काम करती हैं।
कल हमने पढ़ा कोऑर्डिनेट Conjunction, तो अभी पढ़ा वापस से पढ़ाई में आते हैं, काफी कुछ ज्ञान की बातें हो गई। तो अब आते हैं कोऑर्डिनेट Conjunction पे। कोऑर्डिनेट Conjunction कल मैंने बता दिया था, पढ़ा दिया था कैसे काम करता है, तो वहां पे नहीं जाएंगे, हम टाइप्स में आएंगे, ठीक है। तो याद हो तो मैंने फैन बॉयज बताया था उनके लिए जिन्होंने आज पहली बार आ रहे हैं, भाई वो कल का वीडियो डाउनलोड कर लेना या देख लेना। तो कोऑर्डिनेट Conjunction की बात करूं तो मैंने आपको एक फैन बॉयज बताया था, और हाँ, मतलब ये नहीं बोला था इसका कि फैन मतलब पंखा और बॉयज मींस लड़के, तो इसका एक्चुअली शॉर्ट फॉर्म है। तो F means for, A for and, N for nor, B for but, O for or, Y for yet and S for so, ये इसका मीनिंग है, ठीक है। And these are the most common conjunction. इसके अलावा भी एक पूरी लिस्ट आएगी, तो अब हम इसके यूजेस देख लेते हैं कैसे कैसे यूज होते हैं। फॉर में एक्चुअली कंफ्यूजन होगा because दो दिन पहले जब मैं प्रपोजिशन पढ़ा रहा था तो मैंने फॉर को काफी कुछ लेकर के बताया था, बट यहाँ पे बात अलग आएगी। जब वहां पे मैं बात कर रहा था तो मैंने बोला था this gift is for you, याद होगा example, this gift is for you, I have been waiting for you for five hours, याद होगी ये चीजें मैंने बताई थी आपको, ठीक है। लेकिन जब ये एज अ Conjunction काम करता है तो आपको पता होना चाहिए कि Conjunction दो क्लॉज को या फिर सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है, याद है ये मैंने आपको बताया, दो क्लॉज या सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है। अब देखिए कहाँ काम करता है। फॉर मीन्स होता है एक्सप्लेन रीजन और पर्पस, रीजन को एक्सप्लेन करने में या फिर पर्पस में, जस्ट लाइक because, क्योंकि। एग्जाम्पल देखो और क्लॉज को पहचानो, क्लॉज को ध्यान दोगे कभी नहीं भूलोगे। I go to the park every Sunday, मैं हमेशा पार्क जाता हूँ, एवरी संडे जाता हूँ, प्रत्येक रविवार मैं पार्क जाता हूँ। फॉर, यहां मैंने क्या फॉर लगाया, क्या नहीं ना, for I love to watch ducks on the lake. अब यहां पे नोटिस करो, एक सब्जेक्ट एंड वर्ब इधर है, दूसरा इधर है, दो क्लॉज हुए कि नहीं हुए। मैंने क्या बोला, क्लॉज क्या करता है, एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है, मीनिंग कंप्लीट देता है ना, दो है। फॉर यहाँ पे क्या काम करेगा, Conjunction का। पिछला जो प्रेपोजिशन में बताया था मैंने क्या बोला था, I am happy for you, क्या वहां पे दूसरा Conjunction है, नहीं है, हो गया। This place is available for parties, क्या वहां पे मैंने दूसरा क्लॉज लगाया, नहीं लगाया, दूसरा सेंटेंस लगाया, नहीं लगाया, तो बात प्रूफ हो गई। कैसे Conjunction के लिए जैसे इसने काम किया। याद रखना सर, ये छोटी छोटी बातें मार्क्स लेके चली जाती हैं। मार्क्स कैसे हमें दिमाग में बैठ जाता है, यार फॉर तो प्रेपोजिशन था सर, यहाँ Conjunction बता रहे हो, ऐसा कैसे, ऐसे, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, अब हम एंड की बात करेंगे। एंड मैं अभी भी बता रहा हूं, मैं बहुत डिटेल में नहीं हूं, मैं आपका बेस तैयार कर रहा हूं। जैसे ही बेस तैयार होगा कल की क्लास देखना, ऐसे Conjunction तुमने कभी नहीं पढ़े होंगे। अब एंड का हिंदी मीनिंग होता है आपका और, है ना, हिंदी में होता है और। Adds one thing to another, एक नई चीज मतलब ऐड करता है दूसरी चीज पे, ठीक है। Example, I go to the park every Sunday, मैं एवरी संडे पार्क जाता हूँ, प्रत्येक रविवार जाता हूँ। To watch the ducks on the lake, ducks को देखने, बतख को देखने लेक पर। And the shirtless man playing soccer, shirtless man playing soccer, ठीक है। और भी तुम बना सकते हो, I am walking and I saw that a person is dancing, ठीक है, दो क्लॉज जोड़ दिए मैंने, डन। बात समझ में आ गई कैसे जुड़ता चला जाता है। क्लॉजेस को ध्यान देना है बस, सिर्फ क्लॉजेस को ध्यान देना है। अब हम नॉर की बात करते हैं because common है। नॉर देखते हैं, nor is a negative word, याद रखिएगा क्या, नॉर एक निगेटिव वर्ड है, नकारात्मक प्रभाव देता है। Use to present an alternative, एक अल्टरनेटिव प्रेजेंट करने के लिए यूज करता है। अल्टरनेटिव मतलब अगर पहली वाली सिचुएशन पूरी नहीं हो पा रही तो दूसरे पे चले जाओ, दूसरा वाला आपकी हेल्प कर देगा, ठीक है। अल्टरनेटिव का मतलब ये हो गया। निगेटिव आइडिया होता है to an already stand negative idea, जो कि ऑलरेडी एक है, वही बात होगी ना, पहला काम नहीं कर रहा दूसरे पे। Example, I don't go for the fresh air, तो मैं फ्रेश एयर के लिए नहीं, फ्रेश मतलब ताजी हवा, ये नहीं कहीं मिलती है, सवेरे सवेरे लोग जो टहलने जाते हैं। देखो कहने का तरीका होता है, सवेरे टहलने क्यों जाना चाहिए, ताजी हवा मिलती है। क्या ताजी हवा हम खरीदते हैं पांच रुपए किलो दे दो? नहीं ना, हम सिंपली उसको उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर लेते हैं, भाई सवेरे सवेरे जाते हैं तो ऐसा होता है। So I don't go for the fresh air nor really for the ducks, ना ही डक्स देखने जाता हूँ मैं। उसी सेंटेंस को कई तरीके से प्रेजेंट करूँ। Honestly I just like the soccer. अच्छा जी, अब एक चीज देखता दिखाता हूँ आपको, ध्यान देना। मैंने निगेटिव आइडिया की बात करी, डोंट यहाँ लगाया निगेटिव है, फिर मैंने नॉर लगाया। अगर यहाँ पे मैं आई गो फॉर फ्रेश बोलता तो यहाँ नॉर नहीं लगता और लग जाता, याद रखना। और पॉजिटिव के लिए जाता है, नॉर निगेटिव के लिए, नीदर नॉर ईदर और। याद आ रहा है, कुछ बताया है मैंने, ये ध्यान देना। ये छोटी छोटी चीजें सर मार्क्स लेके जाती है। लोग कहते हैं ना यार वो तो नॉर मुझे पता है ऐसा लगता है, फिर भी गलत हो गया, क्योंकि तुमने पहले वाले क्लॉज को ध्यान नहीं दिया ना, तुमने पूरे सेंटेंस को सही से नहीं पढ़ा ना, तुमने सिर्फ देखा नॉर, तुमने ये नहीं देखा कि पहले क्या लगा था, गलत हो गया। समझो भाई समझो, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये। मार्क्स ऐसे ही जाते हैं, मार्क्स आपकी नॉलेज की वजह से नहीं जा रहे, मैं आपको बता रहा हूँ। मार्क्स आपके जा रहे हैं आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, मार्क्स आपके जा रहे हैं आपके ना ध्यान देने की वजह से। बात समझे? चलिए आगे आते हैं। चलिए बट को डिस्कस करते हैं। बट क्या होता है? सो बट शोज कॉन्ट्रास्ट, ठीक है, मतलब एक नया आइडिया देता है but. Example, the soccer in the park is entertaining. तो जो सॉकर है, सॉकर मतलब फुटबॉल, तो football in the park is entertaining, entertaining है इन the winter, सर्दियों में, but it is better in the heat of summer, लेकिन ये गर्मी की हीट में बेटर है। मतलब भाई शौक है अपने अपने, हम तो नहीं खेल सकते, यूपी में खेल के दिखा दो दोपहर में तीन बजे फुटबॉल, हॉस्पिटलाइज हो जाओगे, ठीक है। तो याद रखना, the soccer in the park is entertaining in the winter but it's better in the heat of summer. Okay, तो एक आइडिया आपका यहाँ पे है, दूसरा आइडिया आपका यहाँ पे। इन दो आइडिया के लिए मतलब एक नया चीज लाए ना, यह वाली बात पे तो तुम्हारे मैं एग्री कर रहा हूँ कि हाँ ऐसा कुछ है, लेकिन ये जो नीचे दिया ये ज्यादा है, ठीक है। अब जो बट की बात आई तो ये एक नया आइडिया दे देता है, कॉन्ट्रास्ट कर देता है। जैसे कि मैं बोल सकता हूँ सिंपल से ये कि I want to select her but her performance was not up to the mark. मैंने रिपीट कर रहा हूँ इस सेंटेंस को, मैंने पहला भी बताया। तो मैं मतलब उसको सेलेक्ट करना चाहता था लेकिन उसकी परफॉर्मेंस एक स्टैंडर्ड पे नहीं थी जो हम मान रहे थे, ठीक है। By the way Virat Kohli ने कल सेंचुरी मारी, मैंने सुना है, अच्छी बात है। चलिए आगे आते हैं, वो भी एक कॉन्ट्रास्ट है, आइडिया दे दो चलेगा। इंडिया हार रही थी लेकिन कल उसने सेंचुरी मार दी, बना सकते हैं सेंटेंस, आइडियाज को लेने की कोशिश करो। अब आती है और, जब और की बात आ जाती है तो सर ये सिंपल सी बात करता है चॉइस पे, ठीक है। मतलब या तो ये या तो ये, दोनों नहीं, या तो ये या तो ये, ऐसा ध्यान देना। तो प्रेजेंट एंड अल्टरनेटिव और अ चॉइस, एक अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव मैंने भी आपको ऊपर बता दिया था। Example, the man play on team shirt shirts और skin. The man play on team, लड़के आदमी क्रिकेट खेलते हैं टीम में, शर्ट्स में, शर्ट्स मतलब यहाँ कपड़े का कंसीडरेशन है, आ, मतलब उसको कंसीडर कर रहे हैं कि वो पूरी शर्ट वर्ट पहन के, या फिर स्किन, स्किन मतलब ये नहीं है they are they are not wearing clothes, it means they are not wearing shirts. Skin मतलब ऐसा नहीं कि वो बिना कपड़ों के हैं, स्किन मतलब शर्ट नहीं पहने, ऊपर के हिस्से में नहीं पहने बट नीचे पहने, ठीक है। बात समझ आ गई। ये मिलेगा, तुम रीड करो, आप जितना रीड करोगे आपको ऐसे ऐसे मीनिंग दिखेंगे ना, सोचो है क्या। और ये घबराने वाली बात है, ऐसा कैसे, तुम हिंदी भी ऐसे बोलते हो, तुम मद्रासी, गुजराती, पंजाबी, हरियाणवी, जो भी लैंग्वेज आप बोलते हो सब में ऐसे होता है। आगे आते हैं, अब बात करते हैं यट की। यट कैसे यूज होता है इसको देख लेते हैं। एक चीज बताता हूँ, आपने सुना होगा दो एंड ऑल दो, ठीक है। तो अक्सर इसके साथ इसका पेयर बनता है, कैसे बनता है मैं आगे जरूर बताऊंगा, फिलहाल जुड़े रहो क्योंकि हम बेस पे काम कर रहे हैं, अभी बेसिक से चल। So introduce a contrasting idea, एक कॉन्ट्रास्टिंग आइडिया इंट्रोड्यूस करता है that follows the preceding idea logically, जो कि पिछले आइडिया को लॉजिकली जोड़ता है। अगर तुम्हें याद हो तो मैं जब Conjunction कल पढ़ा रहा था तो मैंने बोला था भाई थोड़ा ग्रामेटिकल रैंक ध्यान देना, लॉजिक ध्यान देना जरूरी होता है, पिछला अगला पिछला देखते चलो। So I always take a book to read, मैं हमेशा एक बुक लेकर चलता हूँ पढ़ने के लिए। Yet I never seems to turn a single page, फिर भी मैं कभी एक पेज नहीं पलटता। ये हम में से काफी सारे लोगों की कहानी है, ठीक है। तो यट का हिंदी मीनिंग होता है ताकि, क्या ताकि, वो गाना नहीं ताकि, ये ताकि हिंदी मीनिंग होता है। चलिए, और फिर भी होता है इसका मतलब, फिर भी भी जाता है इसका, ध्यान देना, फिर भी मीनिंग बता रहा हूं मैं। अब हम बात करते हैं सो। सो क्या होता है देख लेते हैं। तो सो मतलब होता है तो, इंडिकेट इफेक्ट, रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंस। कॉन्सिक्वेंस भी भी रिजल्ट होता है। It's a negative meaning of effect, ठीक है। It's a synonym of effect, it's a synonym of result.
ठीक है। अब बेसिकली कॉन्सिक्वेंस निगेटिव मीनिंग होता है, कैसे कि तुम्हें भाई परिणाम झेलने पड़ेंगे, समझ लो झेलने पड़ेंगे, परिणाम मिलेंगे में फर्क है, ठीक है। जैसे if you don't follow the rule और if you are not a law abiding person you have to face the consequences, तो तुम्हें उसके परिणाम झेलने पड़ेंगे। तुम रोड में चल रहे हो और तुम ना ध्यान दो ट्रेन को और कार वगैरह को, तो क्या होगा भाई, बैठ जाओगे, बैठ जाओगे, एक्सीडेंट हो जाएगा, अदरवाइज police पकड़ लेगी, ऐसा है। Example, I have started dating one of the soccer player, तो मैंने एक सॉकर प्लेयर को, एक फुटबॉल प्लेयर को डेट करना स्टार्ट कर दिया है। सो now, तो अब I have an excuse, मेरे पास एक एक्सक्यूज है to watch the game, to watch the game each week, तो हर हफ्ते गेम देखने का एक एक्सक्यूज है। एक छोटी सी बात, ये नोट है आपका, तो याद रखिएगा कि use comma when a coordinating conjunction is joining two independent clause, तो एक कॉमा को यूज करिएगा जब एक कोऑर्डिनेटिंग Conjunction यूज होता है। तो आप हमेशा नोटिस करो, मैं कहीं ना कहीं यूज कर देता हूँ फिलहाल, उसके पहले होता है बाद में होता है, वो आएगा धीरे धीरे। अब बात आती है कोऑर्डिनेटिंग Conjunction, कोरिलेटिव Conjunction हो गया है। अब सबऑर्डिनेटिंग Conjunction की बात करेंगे। तो फिलहाल सबऑर्डिनेटिंग Conjunction कल मैंने डेफिनेशन दी थी, अगर आपको याद हो, नहीं याद है तो बता देता हूँ भाई सबऑर्डिनेटिंग Conjunction क्या होता है। तो देखिए, subordinating conjunction join independent and dependent clause, ठीक है, इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट क्लॉज मतलब एक अपने आप में फ्री कर सकता है, दूसरा डिपेंडेंट है कि अगर वो ऐसा होगा तो अगला काम होगा। तो it shows single cause effect relationship, a contrast, some other kind of relationship between the clause. I can stay out until the clock strike twelve, जैसे यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दिया था, ये कल की स्लाइड है, ठीक है। तो ये हो गया था। उसके बाद मैंने एक लिस्ट दी थी आपको, ठीक है, और एक दो चीजें और बताई थी आपको कि फर्स्ट सेकंड जो भी सेंटेंस होंगे, तो फर्स्ट एक इलस्ट्रेट करेगा इंपॉर्टेंस को इंडिपेंडेंट क्लॉज की, और सेकंड क्या करेगा, ट्रांजिशन प्रोवाइड करता है दोनों आइडिया को जोड़ करके। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिए थे मैंने, work hard lest you should fail, I will wait until I hear from you, ये मैंने कल बताया था, तो मैं इसके बहुत डिटेल में नहीं जाने वाला, सिर्फ याद दिलाने के लिए आपके सामने स्लाइड रख दी थी। अब कुछ बातें हैं, पूरी लिस्ट देख लो, ये Conjunction की लिस्ट है, ठीक है। एज, आफ्टर, ऑल्दो, दो, साथ में बोलो, though, before, because, if, least, suppose, then, unless, until और टिल, टाइम के लिए यूज होता है। वेयर एज, क्या वेयर एज, काफी लोग इसे वेराज बोलते हैं, this is whereas, whether, while, as if, as long as, as soon as, as though, even if, in case, even if, or else, so as to, ये सारे के सारे Conjunction मैं कवर करूंगा कल पूरे पार्ट में। मतलब एक एक वर्ड पे एज को कहाँ कहाँ यूज करते हैं, ऑल्दो कहाँ कहाँ यूज करते हैं, बिफोर कहाँ यूज करते हैं, because कैसे यूज करते हैं, ये सारा कल आएगा। अब बात करना है हमें कॉमन Conjunction की, तो मैं बहुत सारे कॉमन Conjunction आपके सामने ला रहा हूँ। एक्चुअली जो ऊपर पढ़ाता जा रहा हूँ वो थोड़े बहुत रिपीट होंगे, बट अब उनका मैं एक्चुअल मीनिंग आपको देने वाला हूँ। तो ये आपके सामने लिस्ट रही, हिंदी और english दोनों में दे रहा हूँ, ठीक है, तो देख लीजिए। तो ये रहे आपके सामने। जैसे अगर एंड की बात करी जाए Conjunction है। सिंपल सी बात याद रखना, दो क्लॉज को जोड़ने का काम करता है, सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है Conjunction. एंड का मतलब होता है तथा, ठीक है। इसी तरह से अगर एक अदरवाइज और एल्स दिखता है आपको एक सेंटेंस में, देयरफॉर दिखता है, तो इसका मतलब होता है अन्यथा या इसलिए। देयरफॉर मींस इसलिए, मीनिंग ध्यान दो, ध्यान से सुनना। कॉन्सिक्वेंटली मींस इसके फलस्वरूप, ये इसका मीनिंग है, ठीक है। नीदर नॉर, ना तो यह ना तो वह, अभी अभी बताया था निगेटिविटी के लिए यूज होता है। ईदर और, या तो यह या तो वह, दो में से एक के लिए, और नीदर नॉर का यूज होता है दो में से एक भी नहीं। फिर बात आती है सो that, so that का मतलब होता है ताकि, ठीक है। इसी तरह सो एज का मतलब भी ताकि होता है। वेदर और का मतलब चाहे या, मतलब चाहे ऐसा या फिर वैसा, ऐसा मीनिंग जाता है। एज सुन एज की बात करी जाए तो इसका मीनिंग आता है जैसे ही, एज सुन एज जैसे ही, as soon as reply me as soon as possible, जैसे ही पॉसिबल हो मुझे रिप्लाई करो। और का मतलब होता है या, जब चॉइस की बात आती है, आप दो में से किसी एक चीज को यूज करते हो तब हम और को यूज करते हैं। यहां तक बात समझ में आ गई। तो एंड मतलब तथा होता है, अदरवाइज और एल्स देयरफॉर अन्यथा या फिर इसलिए, उसके बाद कॉन्सिक्वेंटली इसके फलस्वरूप। नीदर नॉर, ना तो यह ना तो वह, ईदर और या तो यह या तो वह। इसका स्नैपशॉट ले लो, लिख लो। सो that means ताकि, सो एज मीन्स चाहे, वेदर और चाहे या, और एज सुन एज आपका जैसे ही, और और मीन्स या, ठीक है। ये एक हुई। दूसरी आते हैं दूसरी स्लाइड में, इसका भी स्नैपशॉट लो, पेन पेपर लो और लिखते जाओ, because जब तक तुम्हें इसका मीनिंग क्लियर नहीं होगा इनको कभी यूज तो करने की बात ही सोच लो, कभी नहीं कर पाओगे। अब आता है not only but also. यहाँ पे एक चीज और बताता हूँ, not only and but also pair में चलते हैं, ये याद रखिएगा। अगर एक सेंटेंस में आपको not only दिख रहा है तो उसके साथ बट ऑल्सो ही आएगा। इसका मीनिंग होता है केवल इतना ही, और बट ऑल्सो का मीन्स होता है बल्कि। अब आता है where ever. Where ever means होता है आपका जहां कहीं भी, ठीक है, जहां कहीं भी। When ever का मीन्स होता है जब कभी। वाइल मीन्स होता है जबकि। एक बात बताता हूँ, वाइल यूजुअली प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस या फिर बोलूं कॉन्टिन्यूअस स्टेट के लिए यूज होता है, पास्ट फ्यूचर भी चलता है। एज का मतलब होता है जैसे, एज वेल एज मीन्स साथ ही साथ, okay, invite him as well as his brother, ठीक है, साथ ही साथ उसके भाई को भी बुला लो, ऐसा सेंटेंस दिखेंगे। सो हेंस इसलिए, ठीक है, और हेंस मीन्स आगे की ओर भी होता है, हेंस is proof, इसके साथ ही प्रूफ होता है, ऐसे दिखते हैं ना मैथ्स में आपने पढ़ा होगा, हेंस it proof ना। इधर और या तो या या तो वह, then both and दोनों। और एक चीज बताता हूँ आपको, बोथ के साथ हमेशा एंड यूज करना है। एग्जामिनर आपको इसके साथ और दे सकता है, बिटवीन दे सकता है, बट नहीं होगा। फिर टू के साथ हमेशा टू का पेयर बनता है, टी डबल ओ पहले आएगा, टी ओ बाद में आएगा। कभी कभी सेंटेंस इंप्रूवमेंट को टी ओ पहले दे करके टी डबल ओ बाद में कर देगा। So T double O means भी होता है एंड टी ओ मीन्स को होता है, ठीक है। तो ये चीज याद रखनी है आपको।
आगे आते हैं थर्ड स्लाइड। अब इसकी मीनिंग समझो, लिखते जाओ, कहीं पे भी स्नैपशॉट ले लो। फिर इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि प्लेस के पर्सपेक्टिव पे Conjunction कैसे यूज होता है, टाइम पे कैसे यूज होता है। तो ऐसी बहुत सारी चीजें आने वाली हैं भाई। तो अभी हम बात करते हैं एज एज की। तो एज एज मतलब होता है इतना जितना, ठीक है, एज एज इतना जितना, एज सो मीन्स जैसा वैसा, बट मीन्स होता है परंतु, कॉन्ट्रास्टिंग वर्ड होता है। नो सूनर जैसे ही, एक चीज और बताता हूँ, कभी भी आपको नो सूनर से सेंटेंस स्टार्ट होता मिल जाए उसके साथ हमेशा हैड यूज करिएगा, ठीक है। क्या यूज करिएगा? हैड, ध्यान देना। चलिए आगे आते हैं। स्कार्सली when, scarcely means होता है मुश्किल से, when means वैसे जब होता है, और स्कार्सली के साथ हमेशा when use करता है। इसी तरह आपको हार्डली दिखता है, ये भी निगेटिव वर्ड है और स्कार्सली भी निगेटिव वर्ड है, इन दोनों को मतलब मुश्किल से ही होता है, और व्हेन का मीन्स आपको पता ही है। दूसरा हार्डली और व्हेन के साथ भी व्हेन का यूज होता है, दोनों टाइम पर्सपेक्टिव पे बात करी जाती है। फिर वेयर मीन्स होता है कहाँ पे, when means होता है कब, अनटिल अनलेस, तो अनटिल का यूज टाइम के लिए और अनलेस के लिए जब तक, एक सिचुएशन के लिए यूज होता है। Because means होता है क्योंकि, और लेस्ट के साथ शुड का पेयर बनता है हमेशा, और लेस्ट मीन्स होता है ऐसा ना हो कि, और should means हमें आपको पता है ये सब मोडाल वर्ब और सजेशन के लिए शुड का यूज किया जाता है। मैंने आपको मोडाल्स पूरे पढ़ाए थे। I hope तुम्हें ये मतलब हिंदी मीनिंग इनके पता चल चुके हैं, एक्चुअली कैसे यूज होता है ये पता चल चुके हैं। तो इनको लिख लो कहीं पे, बहुत अच्छे से लिख लो, because अब जो मैं बताने वाला हूँ ना वो मतलब आपको दिमाग लगेगा, ठीक है, मतलब अब अच्छे से दिमाग लगेगा। कैसे मैं बताता हूँ। Conjunction को मैं डिवाइड कर रहा हूँ time, place, cause, purpose, result, consequence, ऐसी चीजों में कहाँ कहाँ पे कैसे Conjunction यूज होते हैं। डिटेल कल आएगा, मैं अभी भी बता रहा हूँ। अभी तो ये दिमाग में बैठा ये कहाँ कहाँ यूज होता है, क्योंकि एडवर्ब भी मैं आपको ऐसे ही पढ़ाऊंगा। आते हैं टाइम की बात करी जाए, अगर मैं बात कर रहा हूँ टाइम की, दो क्लॉज जुड़ रहे हैं आपस में, एग्जांपल आप देख सकते हो, when I saw him, जब मैंने उसे देखा, I stopped my car, मैंने अपनी कार रोक ली। तो देखिए कॉमा लगा दिया है। ऐसा कई बार होता है Conjunction ना लगेगा, आपके लिए कॉमा का यूज हो जाता है, ठीक है। As soon as I it rain, it rains, not at rails, it rains, ये एन है, तो rains the farmer will sow the seeds, ठीक है, तो फार्मर सीड्स कर देंगे, तो यहाँ पे मैंने कॉमा लगाया है। टाइम के लिए when, whenever, till, until, before, since, while, as soon as, as long as, just as, इन सब का यूज किया जाता है। हिंदी मीनिंग मैंने आपको अभी भी बता दी है, इसीलिए बताता जा रहा था, ठीक है। टाइम के लिए कभी भी आपको दिखे कि टाइम पीरियड पे बात हो रही है, टाइम को कंसिडरेशन मिल रही है, पहचान मिल रही है, सेंटेंस में टाइम इंपॉर्टेंट है, अगर वहां Conjunction यूज होगा तो ऐसे एक इनके अलावा कोई Conjunction यूज नहीं होता। When, whenever, till, until, before, since, while, as soon as, as long as, just as, ठीक है, याद रखना।
आगे आते हैं, कुछ और चीजें देखते हैं। अब मैं प्लेस पे बात करूंगा, Conjunction प्लेस पे कहाँ पे यूज होता है। तो देखिए प्लेस की जब बात आ जाती है तो ऑफ कोर्स कहाँ, यहाँ ऐसा ही होगा, तो here, where और वेर एवर, इन कंजंक्शंस का यूज किया जाता है, ठीक है, वेयर एंड वेर एवर। And आपको शायद हियर दिखेगा, वो एडवर्ब भी काम करता है। तो देखो यार एक बात सुन लो, हमेशा वही चीज सिंपल सी, ये देखिए कितने क्लॉज हैं, you can go wherever you want, subject verb है, दो क्लॉज हो गए, वेर एवर को साथ मैंने सेंटेंस को बना दिया, ठीक है। तो प्लेस के लिए मैं किसका यूज करता हूं, वेयर एंड वेर एवर का, ठीक है। चलिए अब बात आती है कॉज की। कॉज मीन्स क्या होता है, कोई मुझे बताए कमेंट करके, कॉज मीन्स क्या होता है, जल्दी बताओ। इसके लिए हम यूज करते हैं सिंस को और because को और एज को, ठीक है। She came because I called him up, मैंने बोला कॉमा लग जाता है, कई बार ऐसा भी मिलेगा she came I called him up, pause दे करके, बट because बोल दो तो अच्छा रहेगा। कई बार आपको मिलेगा और कहोगे कि स्पोकन में कैसे यूज होता है, पॉज हो जाता है। I called her, she didn't come, pause था मेरी बातों में, ठीक है। She came because I called him up, मैंने उसे फोन किया था, ठीक है। Since my childhood I am feeble, ठीक है, सिंपल सेंटेंस बना। अब आते हैं रिजल्ट पे, ठीक है, कि रिजल्ट के लिए आ, कैसे यूज किया जाता है। वेट, रिजल्ट की जब बात आती है, परिणाम की जब बात आती है, तो हम यूज करते हैं so that and such that. एक और बात, सो that का पेयर हमेशा होता है। अगर आप सेंटेंस बना रहे हो सो के साथ और एक दूसरा क्लॉज बन रहा है तो आप उसके साथ दैट को यूज करेंगे। इसी तरह सच यूज हो रहा है तो आप उसके साथ दैट को यूज करेंगे, किसी और को यूज नहीं करेंगे, ठीक है। He is so weak that he can not even stand, ध्यान देना इसके साथ कभी ऐसा मत कर देना he is so weak that के अलावा तुम कर दो then dear, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो he so weak इतना वीक है, कमजोर है कि वह खड़ा भी नहीं हो सकता, ठीक है। कि वह, इस तरह से निकाल दो, छोटा की होता है कि वह। He is such a fool, वह इतना बेवकूफ है कि वह डज not understand anything, कि वह कुछ भी नहीं समझता। तो जब भी रिजल्ट की बात है, अब यहाँ पे एक चीज समझो, एक डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट क्लॉज दिखेगा जो, और एक ऐसा भी कॉज दिखे, एक कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप दिखेगी। याद करो कल का वीडियो कि पहली बात पे दूसरी चीज निर्भर करती है। आपने जो बोला उस पर्सन का नेचर हो जरूरी नहीं, आपने जो बोला वह इतना बेवकूफ है कि वह कुछ नहीं समझता, तो कुछ नहीं समझने के लिए उसका बेवकूफ होना जरूरी है। सीधी सी बात है भाई, अगर कुछ नहीं समझ रहा है कोई तो उसके लिए उसका बेवकूफ होना जरूरी है कि नहीं? बिल्कुल जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो गई रिजल्ट की। अब हम बात करेंगे पर्पस की। पर्पस कैसे यूज होता है, पर्पस के लिए हम क्या यूज करते हैं, तो ये रहा ये। तो देखिए पर्पस की जब बात आ जाती है तो हम यूज करेंगे that, so that, in order that, lest, ठीक है।
लेस्ट के साथ should use होता है, that means की, सो that अभी हिंदी मीनिंग बताई। In order that compound conjunction होता है, कल मैं कंपाउंड Conjunction भी डिस्कस करूंगा। एग्जाम्पल, we eat, हम खाते हैं, so that we may live. तेज दौड़ो, lest you miss the train, नहीं तो तुम ट्रेन मिस कर दोगे। क्या कर दोगे? ट्रेन मिस कर दोगे। बात समझ आ गई? ये याद रखिएगा, हम पर्पस की बात करते हैं, हमारा पर्पस क्या है, हम क्या करना चाहते हैं, ये इसका मीनिंग होता है। ठीक है, बात समझे? कोई क्वेश्चन, कोई समस्या, संघर्ष बता दो। पूरी सीरीज देखते चलो, बार बार बोल रहा हूँ, जो बीच में ज्वाइन करते हैं उनके लिए भी। आगे आते हैं, अब हम बात करेंगे कंडीशन की, कि जब Conjunction कंडीशन पे आ जाता है तब कौन कौन से Conjunction लेकर के चलता है। अब कंडीशन क्या होती है कि मतलब तुम ऐसा करोगे तो मैं ऐसा करूंगा, ऐसी वाली बातें होती हैं। सो if कहते नहीं है, if I come to Delhi I will meet you, example याद करो, कंडीशनल सेंटेंस में भी चीज समझाई थी। सपोजिंग, अनलेस, प्रोवाइडेड, बशर्ते, प्रोवाइडेड मींस होता है बशर्ते। एग्जाम्पल देखो, he can not succeed, वह सक्सीड नहीं हो सकता, सफल नहीं हो सकता, अनलेस he works hard, यदि वह मेहनत नहीं करता। यदि हम बोलते हैं वो गलत होता है। अनलेस का मतलब होता है जब तक कि, क्या होता है, जब तक कि, he can not succeed, वह सक्सीड नहीं हो सकता, सफल नहीं हो सकता जब तक कि वह मेहनत नहीं करता। यहां दो चार बातें बता देता हूं। अगर आप अनलेस अनटिल यूज कर रहे हैं तो जिस क्लॉज के साथ उसको यूज किया उसके साथ कभी भी कोई निगेटिव वर्ड यूज मत करना, प्लीज ध्यान देना इस चीज को, कभी भी उसके साथ एक निगेटिव वर्ड यूज मत करना, मतलब not never मत करना, क्योंकि ये अपने आप में निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? क्योंकि इसके साथ अन लगा है और अन मीनिंग ही देता है विदाउट टू, मतलब सेपरेशन, मतलब अलग। यहां तक बात समझ आ गई तो बताओ जल्दी से, बताइए। डन। चलिए फिर आगे आते हैं। I will help him provided he mend his way, मैं उसकी मदद करूंगा बशर्ते वह अपने काम से काम रखे। ठीक है, मतलब टांग ना अड़ाए बीच में कि नहीं तुम ऐसा करो तुम ऐसा करो, ये ना करे। डन। चलिए आगे आते हैं। अब बात आएगी मैनर की। अब हम बिल्कुल आ गए हैं जहाँ पे परंपरा प्रतिष्ठा होती है। सो मैनर की बात है सर जी, तो मैनर जब भी बात आ जाए तो एग्जांपल से तुम समझो। He scolded me as if he were my father, उसने मुझे डांटा या वह मुझे डांटता था जैसे कि, क्या मीनिंग आया, एज if, जैसे कि, ठीक है, जैसे कि वह मेरा फादर हो, मेरे पापा हो। तो याद करिए as, as if, as though, as far as, ऐसी चीजें यूज होती हैं। ठीक है, as though, as far as, ये सारी चीजें हम यूज करते हैं। कहते नहीं है as far as my capability is concerned I am not able to do this.
फिर आगे आते हैं कुछ और example. As I was in so I can not come, I was I was ill so I can not come, ठीक है। तो यहाँ पे इल है, excuse my error, it's a typing error, of course I have to type each and everything, so I hope you understand and will cooperate with me. So as I was ill so I cannot come, okay. Since he is a liar so I don't trust him, मैं उस पर ट्रस्ट नहीं करता, वह एक झूठा है इसलिए मैं उस पर विश्वास नहीं करता। कॉमा जरूर ध्यान देते जाओ, मैं कॉमा काफी जगह यूज करता जा रहा हूँ, कई बार नहीं भी मिलेगा। <coughs> पर एक बात बताता हूँ, एग्जाम में आपकी ये एरर नहीं आती है, कॉमा, फुल स्टॉप, वैसे ये जनरल चीजें लगी होती हैं बट इनके एरर नहीं देता एग्जामर इन पे कि आपको कॉमा पे एरर दे दी, हाइफन पे एरर दे दी, सेमी कॉलन पे एरर दे दी, तो ऐसे एरर्स नहीं आती हैं, सिंबॉलिक एरर नहीं आती, मतलब आज तक मैंने तो नहीं देखी, किसी ने देखी हो तो जरूर बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बात आ गई मैनर की, और यहाँ पे मतलब किस तरीके से आप किसी को सम्मान दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। अब बात आती है कंपैरिजन की, तो कंपैरिजन कब होता है, कैसे होता है, इसको भी देख लेते हैं। तो सर जी कंपैरिजन वाला सीन हो गया जब आप किसी को कुछ आ, की क्वालिटी पे कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। अब कैसे कंपैरिजन पे है, तो ये देखो आपके सामने रहे as, as as, so as and than. और एक बात बताता हूँ, एज एज का पेयर बनता है, सो एज का पेयर बनता है। अभी तक देखो जो पढ़ा है इसे इतना तो तुम्हें समझ में आ गया होगा कि के पेयर पे कैसे काम करते हैं। कुछ रूल्स भी एक्चुअली मैंने तुम्हारे तैयार करा दिए हैं बता के कि किसके साथ किसका पेयर बनता है, कैसे वर्ब लगती है, सेंटेंस में कैसे यूज हो रहा है, कैसे एरर बनती है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं, शेयर कर दिया करो दोस्तों के साथ और दिमाग में बिठाने की कोशिश किया करो, पेन पेपर साथ रहना चाहिए। एंड इसी तरह से then, then का आपको ज्यादातर पता होगा कि रादर के साथ यूज किया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, a wise enemy is better than a foolish friend, okay, ठीक है। तो एक बुद्धिमान जो एनिमी है, दुश्मन है, वह अच्छा है एक बेवकूफ दोस्त से, बेटर देन, ठीक है। कंपैरिजन की बात हो रही है तो मैं पता है एडजेक्टिव में पढ़ा था कि भाई क्या यूज होता है, और वहां पे भी बताया था कि जब भी कंपैरेटिव डिग्री की बात आ जाए तो हम then को यूज करते हैं, ठीक है। टू का भी यूज होता है, प्रेफर के साथ टू यूज होता है, ये सारी चीजें भी बताई हुई है। He is as good as she at English, ठीक है, तो वह उतना ही अच्छा है जितना कि वह english पे अच्छी है। यहाँ वह कोई और है, लड़का या लड़की है, दो लोगों की कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा इस सेंटेंस को। अच्छा, इस सेंटेंस को कंपैरेटिव डिग्री में बना के दिखाओ, जैसे एडजेक्टिव में बनाते हैं बेटर के साथ, बना के दिखाइए, ट्राई करिए एक बार। अब बात आती है कॉन्ट्रास्ट की। कॉन्ट्रास्ट क्या होता है इसे देख लेते हैं। एक नया आइडिया देना, ठीक है, एक नई चीज रख देना, लेकिन पिछले से जुड़ती हुई, ये नहीं कि वो कह रहा है I wanted to select her but he jumped from the top floor, ऐसा नहीं होता, मतलब आइडिया जुड़ा होना चाहिए। कॉन्ट्रास्ट, सो दो, ऑल्दो, हाउएवर, ऐसे वर्ड्स यूज होते हैं, बट भी इसके साथ दिख जाता है। दो एंड ऑल्दो के साथ यट यूज होता है, अगर यट यूज नहीं कर रहे हो तो कॉमा यूज होता है, ठीक है। So though he works hard, यद्यपि वह मेहनत करता है, ही फेल्ड, फिर भी वह फेल हो जाता है या हो जाता था, ठीक है, या फिर हो गया। I tried very hard, मैंने बहुत मेहनत की, फिर भी, हाउएवर मतलब फिर भी, I could not win the race, मैं रेस नहीं जीत पाया। क्या नहीं कर पाया? मैं रेस नहीं जीत पाया। तो सर जी ये आपका हो गया कॉन्ट्रास्ट। तो देखो मैंने अभी तक तुम्हें बताया, ऊपर से लेकर नीचे तक एक बार रिकॉल करा देता हूँ जिससे कि भूलो नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने बात करी थी आपसे फैन बॉयज की, ठीक है, ये ये याद रखना। तो मैंने फॉर एंड नॉर बट और यट सो के यूजेस दिखा दिए। उसके बाद मैंने आपको सबऑर्डिनेट Conjunction की लिस्ट दी थी और फिर मैंने कॉमनली यूज Conjunction या कॉमन Conjunction की बात करी थी और ये पूरी लिस्ट दी थी आपको हिंदी में और english में, समझा दिया था कैसे कैसे पेयर बनता है, एक जितना बेस के लिए जरूरी होता है। फिर उसके बाद मैंने बात करी कि Conjunction कहाँ कहाँ यूज होता है, टाइम पर्सपेक्टिव पे, प्लेस पर्सपेक्टिव पे, कॉज, पर्पस, रिजल्ट, ऐसी जगह पे हम Conjunction को यूज करते हैं, ठीक है। फिर कंडीशन की भी बात करी, <coughs> मैनर पे बात करी, कंपैरिजन पे एंड then contrast पे। तो यहाँ तक हमने इतना समझा। I hope तुम समझ गए होगे किस किस वे पे चीजें जाती हैं, कैसे कैसे यूज होता है। अब बात आती है कोरिलेटिव Conjunction की, तो ध्यान दो कोरिलेटिव Conjunction क्या है। तो देखिए कोरिलेटिव Conjunction कल मैंने आपको याद हो तो एक इसकी भी डेफिनेशन दी थी और समझा दिया था पेयर बना के, और यहाँ पे ये चीज बताई थी, it correlate pair to join phrase word that carry equal importance within a sentence, ठीक है। तो एक सेंटेंस में इक्वल इंपॉर्टेंस लेकर के चलता है, like I am going whether she like it और नॉट, याद है कल एग्जांपल दिया था। I would rather go swimming, मैं स्विमिंग पे जाना ज्यादा पसंद करूंगा लाइब्रेरी जाने के, ठीक है। तो ये दो फ्रेज को, वर्ड्स को जोड़ी करने जोड़ने का काम करता है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंस इक्वल रख रहे हैं उनको, ठीक है। चलिए अब कोरिलेटिव Conjunction की मैं लिस्ट आपके सामने रखी थी, तो ये रही। इनको बहुत ही ज्यादा ध्यान से याद रखना, because होता क्या है, हम गलतियां करते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे है। तो देखिए not only but also का पेयर होता है, ईदर और, ऊपर हिंदी मीनिंग इसकी समझा दी थी, neither nor, both and, though, yet, whether or, इनके अलावा कभी भी इनके साथ कुछ नहीं लगता। ये दिमाग में बिठा लो, रट लो, कुछ भी कर लो, कुछ भी का मतलब कुछ भी यूज नहीं आता। इस पेयर को हमेशा याद रखना। डिटेलिंग तो कल होगी, अभी कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। आपके सामने रहे ये। अब आप इस सेंटेंस को पढ़ते जाओ, मुझे बताओ कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला है they will either do the work और रिटर्न the money. Either के साथ क्या यूज होता है बताइए, बताया था ना ऊपर, और यूज होता है, सेंटेंस सही है। अच्छा क्या यहाँ पे मैंने और यूज किया? नहीं, देखिए ईदर के साथ मैंने एल्स यूज कर दिया, गलत हो जाएगा। ऊपर दो में से एक के लिए यूज होता है, तो they will either, या तो वह काम कर देंगे या तो वह पैसे वापस कर देंगे, इसका मीनिंग ये है या तो वह काम वापस कर देंगे, और एल्स मीन्स मैंने बताया था कुछ और, और लगता नहीं है, गलत हो जाएगा, तो ये वाला सेंटेंस गलत है, एग्जामिनर आपको ऐसे एरर देगा। Both Aarti and Ravi must finish it, देखिए बोथ के साथ एंड यूज किया, मैंने आपको ये चीज भी बताई थी पहले, तो both Aarti as well as use करा देगा एग्जामिनर और गलत हो जाएगा। और एज वेल एज का मीनिंग क्या दिया था, जैसे ही, उसके साथ ही, ये मीनिंग दिया था उसके साथ ही, तो उसके साथ ही क्या फेल होता है भाई, दोनों अलग अलग ही तो फेल हुए होंगे, एक साथ मेरे रिजल्ट में तुम भी फेल हो जाओ, ऐसा तो कोई बात नहीं होती, ठीक है। तो मस्ट फिनिश it, तो आपका ये वाला सेंटेंस भी गलत हो जाएगा, याद रखना। आते हैं नेक्स्ट पे, दो he is rich, यद्यपि वह रिच है, यट he is economical, फिर भी वह क्या है, इकोनॉमिकल है, कंजूस है। तो दो के साथ यट होता है, थोड़ी देर पहले बता रहा था एग्जामिनर आपको बट देगा, और हम एक्चुअली बट यूज कर लेते हैं क्योंकि हम सही बोलते नहीं है। यद्यपि वह रिच है लेकिन वह कंजूस है, हम इस तरह बोलते हैं, यद्यपि वह रिच है, अमीर है, फिर भी वह कंजूस है, ये इसका सही मीनिंग है, ठीक है। तो ये याद रखना है, मतलब गलत नहीं करना। देखिए not only के साथ मैंने यहाँ पे बट को यूज किया है, so not only does he read but also writes, तो इस रीड्स होगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट है। एग्जामिनर आपको ऐसे भी एरर दे देता है, मतलब तुम्हारा पूरा दिमाग ये not only but also में चल रहा होगा, उसने यहाँ पे एस लगा दिया, ठीक है। तो इसलिए आपके सामने सेंटेंसेस पूरे के पूरे मैंने रखे कि तुम एरर ना करो, कैसे एरर और हो जाती है ये भी, ठीक है ना। तुम्हारा पूरा दिमाग चला ना not only but also लगा, सही करो, और एग्जामिनर ने कहा उड़ाओ इसको, क्योंकि तुमने इसको पास्ट कैसे कंसीडर कर लिया, नहीं कर सकते ना, because आगे तो राइट्स लगा है, इसको भी फिर रोट करो। बात समझ में आ गई? चलिए आगे आते हैं, यहाँ तक क्लियर है ना? चलिए आगे आते हैं, ज्यादा लंबा वीडियो बचा नहीं है, आज आपका पूरा बेसिक तैयार हो जाएगा, फिर कल की क्लास थोड़ी लंबी होगी, हो सकता है कल दो घंटे की भी चली जाए। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं पेयर को, अगेन से ध्यान दो कैसे यूज होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं और अक्सर मार्क्स उड़ा देती हैं आपके। तो देखिए दो के साथ यट यूज होता है, और अगर आप यट यूज नहीं कर रहे हैं तो आप कॉमा यूज करिए। इसी तरह ऑल्दो के साथ भी यट यूज होता है, और ये मैंने आपको पैराजम्बल भी बताया था, और अगेन आप यट नहीं यूज कर रहे तो आप कॉमा यूज कर लीजिए। नो सूनर के साथ then use होता है, और नो सूनर के बाद आपको हमेशा हैड यूज करना है, ठीक है, मिलता है, कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं। हार्डली स्कार्सली के साथ when use होता है, ठीक है, बमुश्किल इनका मीनिंग है। एज के साथ एज यूज होगा, सो के साथ एज यूज होगा, ये याद रखना। दोनों पॉजिटिव में यूज होते हैं ये, और ये पॉजिटिव नेगेटिव दोनों में यूज हो जाता है। लेस्ट के साथ हमेशा should use होता है, इसका मीनिंग एक्चुअली हम लोग फ्यूचर में लेके चलते हैं, अगर तुम पढ़ाई नहीं करोगे तो फेल हो जाओगे, बट कल मैंने बताया था कि ऐसा नहीं होता, हम सजेस्टिव स्टेट पे रहते हैं। अगर आप will shall कर देते हो तो वो इसका मतलब होता है कि सर्टेन है, वो चीज होगी ही होगी, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता। टू के साथ हमेशा आप टू को यूज करिएगा और कुछ नहीं, दिमाग में बिठा लो, रट लो। सो के साथ आप that use करिए, ताकि बिटवीन के साथ आप एंड यूज करिए, ठीक है, क्या यूज करिए, बिटवीन के साथ एंड यूज करिए। फ्रॉम के साथ टू यूज करना है आपको, क्या यूज करना है, टू यूज करना है। एल्स के साथ आप बट यूज करिए। अदर के साथ then use करिए, क्या यूज करेंगे, अदर के साथ आप then use करेंगे। सच के साथ that use होता है।
अदर देन सुना होगा, रादर देन सुना होगा, एल्स के साथ but, from to nine to six ऐसा सुना, from nine to six. Whether के साथ और यूज करना है, कभी नॉर मत यूज कर देना, ठीक है। The same that, एक चीज और बता देता हूँ, एक्चुअली हम लोग इसके साथ एच हटा के डब्ल्यू ई ए कर सकते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में गलत हो जाएगा। The same के साथ that use करना, बोथ के साथ एंड यूज होता है, एंड not only के साथ बट ऑल्सो यूज होता है, ठीक है। तो इन पेयर्स को याद रखना भैया, जितनी चीजें बता रहा हूँ ये मतलब ये जड़ है, ये जड़ है, अगर तुमने इनको नहीं दिमाग में रखा तो मार्क्स उड़ जाएंगे। चलिए एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके सामने और रहे ये। अब बता दो इसमें से कौन कौन से सही है, कौन कौन से गलत है, मैं देखना चाहता हूँ कितना पढ़ा है भाई, कितना याद रहता है तुम लोगों को। जल्दी से, तो सारे के सारे सेंटेंस आपके सामने हैं, आपको इनको पढ़ना है और मुझे बताना है कि ये सेंटेंस सही है या नहीं। जल्दी से, यस वेरी क्विक, पढ़ लो पढ़ लो आराम से, वीडियो पॉज कर लो, कुछ भी कर लो, बट आंसर जरूर दे देना। जल्दी से बताइए कौन सा सही होगा कौन सा गलत होगा। एक्सप्लेन तो मैं करूंगा ही करूंगा, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। पहला सेंटेंस है आपके सामने, इसको पढ़ लेते हैं और इसको डिस्कस भी करते हैं। So though he worked hard but he failed. देखिए though he worked hard but he failed, गलत है ना। मैंने क्या बताया था, दो के साथ यट यूज होता है, फिर भी का मीनिंग है, तो ये गलत हो जाएगा। आप क्या यूज करेंगे, यट यूज करेंगे। क्या यट यूज करेंगे, तो ये सेंटेंस हो गया गलत, ठीक है। आगे आते हैं, he is both intelligent as well as, नहीं, बोथ के साथ क्या लगता है, एंड he लगता है, तो गलत हो गया, एज वेल एज नहीं होगा, तो ये सेंटेंस भी मेरा गलत हो गया। Next, the party is between seven P M and nine P M. देखिए the party is between seven P M to nine P M, and नहीं होगा, तो क्योंकि इसका मतलब निकल रहा है भाई पार्टी सात बजे है और नौ बजे है, नहीं, पार्टी सात बजे से नौ बजे के बीच में है। कार्ड में लिखा रहता है ना, शादी वगैरह के कार्ड देखो। I have no other aim but to succeed in life, सही है क्या, पढ़िए। नो अदर के साथ then use होता है, सर ये रूल्स ही तो है, क्वेश्चंस के साथ देख रहे हो, ठीक है, मेरा कोई एम नहीं है सिवाय सक्सेस होने के। He asked me if I was coming और नॉट, बताइए सही है, नो, if के साथ वेदर, ठीक है, he asked me whether, if नहीं लगाओगे वेदर लगाओगे, ठीक है। तो भाई ये याद रखना, छोटी छोटी सी बातें हैं, यहाँ मार्क्स जाते हैं, हम समझ नहीं पाते। दूसरा कभी कभी एग्जामिनर कुछ और चीजों पे करा देगा, he worked hardly कर देगा, गलत हो जाएगा। He is both intelligent, intelligence कर सकता है, वो गलत हो जाएगा। <clears throat> The party are कर सकता है तो पार्टीज होगा। The party is from seven P M to nine P M सही हो जाएगा।
I have no other option, या मतलब कोई ऐसा वर्ड लगा देगा जो यहाँ यूज नहीं है, जैसे सक्सेस कर दे, but to success in life गलत हो जाएगा, सक्सीड यूज होता है, ठीक है। तो ये याद रखना है, छोटी छोटी सी बातें हैं जहाँ मार्क्स जाते हैं। फिलहाल अगर आप लास्ट तक जुड़े हैं, कुछ सीखने मिल रहा है, मेरे वीडियोस मदद कर रहे हैं पढ़ाई में, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट किया करो जैसे भी आपके रिव्यूज हों। मिलते हैं कल, टिल then good night, और नौ बजे मिलो जी के सीरीज पे।